आकाशवाणी Port Blair से प्रस्तुत है Pradeshik Samachar. अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कोरोना के सक्रिय मामलों की संख्या घटकर तीन हो गई है। द्वीप समूह में आगामी पर्यटन परियोजनाओं की समीक्षा के लिए नीति आयोग के परामर्शदाता द्वारा प्रस्तुतिकरण दिया गया। अंडमान निकोबार प्रशासन ने जन्माष्टमी के दिन 30 अगस्त को श्रद्धालुओं को देर रात एक बजे तक मंदिरों में आने जाने की छूट प्रदान की है। सांसद कुलदीप राय शर्मा ने Port Blair से रंगत, मायाबंदर और डिगलीपुर के लिए विशेष जलयान सेवा उपलब्ध कराने की मांग की है। और राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री कॉलेज देहरादून में प्रवेश के लिए लिखित परीक्षा आज आयोजित की जाएगी। सुबह के समाचारों के साथ मैं राकेश चंद्रलाल। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कोरोना पॉजिटिव के सक्रिय मामले घटकर तीन रह गए हैं। कल एक भी नया मामला सामने नहीं आया, जबकि एक मरीज को डिस्चार्ज किया गया। ये सभी मामले दक्षिण अंडमान जिले में हैं। द्वीप में कोरोना के अब तक 7,560 मामले सामने आ चुके हैं, जिनमें से 7,428 लोगों ने रिकवर कर लिया है। द्वीपों में टेस्ट पॉजिटिविटी रेट एक दशमलव पाँच सात प्रतिशत है। कोविड टीकाकरण अभियान के तहत अब तक तीन लाख पचपन हजार तीन सौ तिरासी कोविड के टीके लगाए जा चुके हैं। कल कुल चार हजार दो सौ अट्ठासी लोगों का टीकाकरण किया गया। इनमें से तीन हजार आठ सौ इकतीस दक्षिण अंडमान जिले में हैं, मध्योत्तर अंडमान जिले में चार सौ सोलह और निकोबार जिले में इकतालीस लोग शामिल हैं। अब तक 18 से 44 वर्ष आयु वर्ग के एक लाख उनतालीस हजार सात सौ नौ लोगों को कोरोना का टीका लगाया जा चुका है। एक लाख चार हजार दो सौ दो लोगों को टीके की दूसरी डोज दी जा चुकी है। बासठ फीसदी से अधिक जनसंख्या का टीकाकरण किया जा चुका है। द्वीप समूह में आगामी पर्यटन परियोजनाओं की समीक्षा के लिए नीति आयोग के परामर्शदाता द्वारा प्रस्तुतिकरण दिया गया। इस अवसर पर द्वीपों के उपराज्यपाल एडमिरल डी के जोशी, मुख्य सचिव जितेंद्र नारायण और प्रशासन के वरिष्ठ अधिकारियों ने इसमें भाग लिया। एनेटको द्वारा वैश्विक और सतत नियमों को ध्यान में रखते हुए कालीपुर, रामनगर, करमटांग, आमकुंज, रमन बगीचा तटों के अलावा मर्क बे, नॉर्थ बे, राइट म्यो खाड़ी, गुडविल स्टेट, फ्लैट बे और रंगाचांग में पर्यटन परियोजनाओं के विकास को क्रियान्वित करने की योजना है। श्री कृष्ण जन्माष्टमी का पर्व 30 अगस्त को मनाया जाएगा। इसे देखते हुए अंडमान निकोबार प्रशासन ने श्रद्धालुओं को अपने घर से मंदिरों तक रात्रि 10 बजे के बाद भी आने जाने के लिए छूट प्रदान की है। अब लोग तड़के एक बजे तक आ जा सकेंगे। इस दौरान कोविड 19 प्रबंधन को लेकर जारी राष्ट्रीय दिशा निर्देशों का पालन करना होगा। सभी धार्मिक स्थलों को एसओपी का भी पालन करना होगा।
प्रदेश भाजपा अध्यक्ष अजय बैरागी के नेतृत्व में पार्टी का एक प्रतिनिधिमंडल ने हाल ही में नई दिल्ली में पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस तथा आवासीय और शहरी मामलों के मंत्री हरदीप सिंह पुरी से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान उन्होंने मध्योत्तर अंडमान में जनसंख्या को ध्यान में रखते हुए पेट्रोल पंप की संख्या में वृद्धि करने का मुद्दा उठाया। केंद्रीय मंत्री से उत्तर अंडमान में तेल और प्राकृतिक गैस निगम ओएनजीसी के कार्य में तेजी लाए जाने का भी अनुरोध किया गया। केंद्रीय मंत्री ने प्रतिनिधिमंडल को उनकी मांगों पर गौर करने का आश्वासन दिया। भारतीय जनता पार्टी के पूर्व अध्यक्ष विशाल जॉली के नेतृत्व में दक्षिण अंडमान के विभिन्न भागों में टीकाकरण अभियान चलाया जा रहा है। हाल ही में कालीकट में आयोजित टीकाकरण अभियान में कई लोगों को टीका लगाया गया। स्वर्णिम विजय वर्ष मनाए जाने के उपलक्ष्य में द्वीप समूह के विभिन्न भागों से होती हुई विजय मशाल कल Port Blair पहुंची। Port Blair में अंडमान निकोबार तटरक्षक क्षेत्र के महानिरीक्षक दिनेश राजपुत्रन और कमान के अन्य अधिकारियों ने मशाल को प्राप्त किया। मशाल को तटरक्षक जिला मुख्यालय के परेड मैदान में रखा गया, जहां 1971 भारत पाक युद्ध के शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की गई। वहां से मशाल को तटरक्षक जेट्टी और तटरक्षक आवासीय क्षेत्र ले जाया गया, जहां सैन्य कर्मियों और उनके परिजनों ने शहीदों को श्रद्धांजलि दी। कमान के आर्मी कंपोनेंट को सौंपे जाने से पहले विजय मशाल को तटरक्षक एयर एनक्लेव परिसर भी ले जाया गया। ये समाचार आप आकाशवाणी Port Blair से सुन रहे हैं। सांसद कुलदीप राय शर्मा ने Port Blair से रंगत, मायाबंदर और डिगलीपुर के लिए विशेष जलयान सेवा उपलब्ध कराने की मांग की है। मुख्य सचिव को लिखे अपने पत्र में सांसद ने मध्योत्तर अंडमान के लिए एटीआर बस सेवा के सामान्य होने तक विशेष सेवा उपलब्ध कराने को कहा है। सांसद ने कहा कि मिडिल स्टेट जारवा संरक्षण चौकी के पास भूस्खलन होने से मध्योत्तर अंडमान के लिए एटीआर सेवा प्रभावित हुई है। इसे देखते हुए जिले के लोगों के लिए विशेष जलयान सेवा उपलब्ध कराई जाए। भारतीय जनता पार्टी के उपाध्यक्ष प्रकाश अधिकारी ने कल शिक्षा राज्य मंत्री डॉक्टर सुभाष सरकार से नई दिल्ली में मुलाकात की। मुलाकात के दौरान उन्होंने पोर्टमोर जवाहर नवोदय विद्यालय और करीब 300 प्राथमिक स्कूल शिक्षकों की भर्ती से जुड़े मुद्दे को उठाया। शिक्षा राज्य मंत्री ने इस दिशा में उचित कदम उठाने का आश्वासन दिया। श्री अधिकारी ने पार्टी के द्वीप समूह प्रभारी वाई सत्य कुमार को भी इस संबंध में पत्र लिखा है। श्रीमती शीला सिंह को भारतीय जनता पार्टी महिला मोर्चा की राष्ट्रीय कार्यकारी समिति में सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है। महिला मोर्चा की राष्ट्रीय अध्यक्षा द्वारा पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष से स्वीकृति प्राप्त करने के बाद आदेश जारी किया गया है। श्रीमती शीला सिंह इस समय प्रदेश भाजपा की उपाध्यक्ष और कोर कमेटी सदस्य भी है। नियुक्ति होने पर श्रीमती शीला सिंह ने पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और महिला मोर्चा की अध्यक्षा वनिता श्रीनिवासन के प्रति आभार प्रकट किया है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में एनसीसी इकाइयों का निरीक्षण करने के लिए ग्रुप कमांडर मद्रास ए के कर्नल जनरल सिंह आज से द्वीप समूह का दौरा करेंगे। दौरे के दौरान उन्हें एनसीसी गतिविधियों के बारे में जानकारी दी जाएगी और उपलब्धियों के बारे में भी बताया जाएगा। वे एनसीसी के सेना और नौसेना इकाई के कमांडिंग ऑफिसर से भी मुलाकात करेंगे और 31 अगस्त को मुख्य भूमि लौट जाएंगे।
राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री कॉलेज देहरादून में प्रवेश के लिए लिखित परीक्षा आज आयोजित की जाएगी। Port Blair के टैगोर राजकीय शिक्षा महाविद्यालय में तीन सत्रों में आयोजित होने वाली ये परीक्षा सुबह साढ़े नौ बजे से शुरू होकर शाम साढ़े चार बजे तक चलेगी। परीक्षार्थियों के रोल नंबर कॉलेज के नोटिस बोर्ड पर लगा दिए गए हैं। परीक्षा में बैठने वाले उम्मीदवारों से आज सुबह साढ़े आठ बजे कॉलेज के प्राचार्य को रिपोर्ट करने को कहा गया है। गैर सरकारी संगठन विद्यु की ओर से हाल ही में महिला समानता दिवस मनाया गया। संगठन की बम्बू फ्लैट कार्यालय में आयोजित कार्यक्रम में सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बम्बू फ्लैट की स्त्री रोग विशेषज्ञ डॉक्टर सुजाता मुख्य अतिथि थीं। उन्होंने महिलाओं से अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखने को कहा तथा उनके खुशहाल जीवन की कामना की। सामाजिक कार्यकर्ता साधना लाल ने महिलाओं से आत्मनिर्भर बनने को कहा। विद्यु की अध्यक्षा वी के मरियम बीबी ने महिला समानता दिवस के महत्व पर प्रकाश डाला। राष्ट्रीय खेल दिवस कल मनाया जाएगा। इस उपलक्ष्य में अंडमान निकोबार चेस एसोसिएशन की ओर से ऑनलाइन ओपन चेस टूर्नामेंट का आयोजन किया जाएगा। टोर्नेलो प्लेटफॉर्म पर खेले जाने वाला यह टूर्नामेंट सुबह नौ बजे से शुरू होकर शाम चार बजे तक चलेगा, जिसमें छह राउंड होंगे। नतीजों की घोषणा भी इसी दिन की जाएगी। खिलाड़ी दो सौ रुपए के प्रवेश शुल्क के साथ इस टूर्नामेंट में भाग ले सकते हैं। प्रवेश शुल्क को नगद के बजाय एसोसिएशन के खाते में आज दोपहर तक जमा करने को कहा गया है। अधिक जानकारी के लिए चेस एसोसिएशन से संपर्क किया जा सकता है। आकाशवाणी Port Blair से प्रसारित होने वाला ये प्रादेशिक समाचार बुलेटिन आप मीडियम वेव के साथ साथ एफएम 100.9 मेगाहर्ट्ज़ पर भी सुन रहे हैं। ये समाचार मोबाइल फोन और वाहनों के एफएम रेडियो पर भी उपलब्ध हैं। इसके अलावा अब आकाशवाणी Port Blair के प्राइमरी चैनल से प्रादेशिक समाचार सहित प्रसारित होने वाले अन्य कार्यक्रमों का आप देश और विदेश में कहीं भी कभी भी आनंद उठा सकते हैं। इसके लिए अपने मोबाइल फोन से गूगल प्ले स्टोर में जाकर डाउनलोड करें न्यूज़ ऑन एआईआर ऐप। और अब समाचार पत्रों की सुर्खियां। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में तीन लाख पचपन हजार से अधिक लोगों को टीका लगाए जाने और 18 से 44 वर्ष के एक लाख उनतालीस हजार से अधिक लोगों का टीकाकरण होने के समाचार को डेली टेलीग्राम्स ने अपनी बड़ी खबर बनाया है। स्वर्णिम विजय वर्ष मशाल के द्वीप समूह के सबसे उत्तरी छोर से लेकर दक्षिणी छोर तक यात्रा करने के समाचार को द्वीप समाचार ने अपनी पहली हेडलाइन बनाया है। सांसद कुलदीप राय शर्मा के निर्देश पर यूथ कांग्रेस द्वारा टीकाकरण अभियान चलाए जाने और द्वीपों में सफलतापूर्वक टीकाकरण अभियान चलाए जाने के समाचार को अंडमान एक्सप्रेस अंग्रेजी ने प्रमुखता दी है। आपात स्थिति में समुद्र में फंसे एक जलयान को तटरक्षक द्वारा कार निकोबार के कीटिंग पॉइंट के पास सहायता पहुंचाने के समाचार को एस्पेक्ट ने अपनी बड़ी खबर बनाया है। मध्योत्तर अंडमान के प्रफुल्ल नगर क्षेत्र से एक नाले में डूबने से पति पत्नी की मौत होने और हिंदू राष्ट्र शक्ति द्वारा प्रभावित परिवार के सदस्यों से मुलाकात कर उन्हें राशन सामग्रियां उपलब्ध कराने के समाचार को अंडमान क्रॉनिकल ने प्रमुखता दी है। अन्य समाचार पत्र प्राप्त न होने के कारण उनकी सुर्खियां शामिल नहीं की जा सकी।
अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कोरोना के सक्रिय मामलों की संख्या घटकर तीन हो गई है। द्वीप समूह में आगामी पर्यटन परियोजनाओं की समीक्षा के लिए नीति आयोग के परामर्शदाता द्वारा प्रस्तुतिकरण दिया गया। अंडमान निकोबार प्रशासन ने जन्माष्टमी के दिन 30 अगस्त को श्रद्धालुओं को देर रात एक बजे तक मंदिरों में आने जाने की छूट प्रदान की है। सांसद कुलदीप राय शर्मा ने Port Blair से रंगत, मायाबंदर और डिगलीपुर के लिए विशेष जलयान सेवा उपलब्ध कराने की मांग की है। और राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री कॉलेज देहरादून में प्रवेश के लिए लिखित परीक्षा आज आयोजित की जाएगी। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचार का ये बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।